हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Expert Study में। फ्रेंड, इस वक्त की बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है बिहार कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से काउंसलिंग को लेकर के, जो कि फ्रेंड ये अनीसू गुप्ता के द्वारा दी गई जानकारी है। तो फ्रेंड, इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड, देखते हैं क्या कहा जा रहा है काउंसलिंग को लेकर के। देखिए, यहाँ पे बताया जा रहा है कि bssc इंटर स्तरीय परीक्षा के अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खबर या मुख्य बातें। देखिए, यहाँ पे बिहार कर्मचारी चयन आयोग की ओर से प्रथम इंटर स्तरीय परीक्षा की काउंसलिंग का इंतजार कर रहे अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खबर है। दरअसल टाइपिंग और आंसू लिपि लेखन परीक्षा दे चुके अभ्यर्थी अब काउंसलिंग की तिथि का इंतजार कर रहे हैं। वही राष्ट्रीय छात्र एकता मंच व अन्य संगठनों द्वारा आंदोलन की घोषणा के बाद फ्रेंड आपको पता होगा कि काउंसलिंग लिस्ट में देरी को लेकर के राष्ट्रीय एकता मंच के जो हैं दिलीप जी, उन्होंने कई बार घोषणा कर चुके हैं आंदोलन को लेकर के, ठीक है। तो यहाँ पे वही कहा गया है कि आंदोलन की घोषणा के बाद अब आयोग में सुगबुगाहट तेज हो गई है। बताया जा रहा है कि आयोग में काउंसलिंग की तिथि जल्द घोषित करने को लेकर दो राउंड की फॉर्मल बैठक हो चुकी है, यानी कि काउंसलिंग को लेकर के बैठक हो चुका है दो बार। और देखिए यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि आयोग सूत्रों के अनुसार इस सप्ताह काउंसलिंग की तिथि घोषित कर दी जाएगी, यानी कि आप लोग का जो काउंसलिंग है इस सप्ताह हर हाल में घोषित किया जा सकता है, ये बताया जा रहा है। अभी आयोग में काउंसलिंग में कितने लोगों को बुलाया जाए, यानी कि फ्रेंड यहाँ पे आयोग में ये कन्फ्यूजन बना हुआ है कि कितने कैंडिडेट्स को बुलाया जाए और 2016 में आवेदन में किन किन को छटाई की जाए, इस पर ही जांच फंसी हुई है ना, यहाँ पे ये कहा जा रहा है। हालाँकि आयोग के सचिव मामले में कुछ भी आधिकारिक तौर पर कहने से इनकार कर रहे हैं, यानी कि यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि 2016 को लेकर के, है ना, यहाँ पे ये कन्फ्यूजन बना हुआ है कि किन किन कैंडिडेट की छटाई करनी है और कैसे करना है, ये कहा जा रहा है। हालाँकि आयोग के सचिव द्वारा ऐसा कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं जारी किया गया है। बताया जा रहा है कि वर्ष 2016 में न्यूनतम उम्र सीमा के कारण काफ़ी संख्या को आयोग भी करार दिया जाना है। काउंसलिंग के दौरान ऐसे अभ्यर्थियों की छंटनी कर दी जाएगी। इस मामले पर आयोग के सचिव ने सीधे तौर पर कुछ बोलने से इनकार कर दिया है और कहा कि मामले में आयोग के सभी सदस्य निर्णय लेंगे, यानी कि सभी सदस्य के निर्णय के बाद ही मतलब ये किया जाएगा। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड, ये बताया जा रहा है कि 2016 वाले जो कैंडिडेट है, ठीक है, उन लोगों को काउंसलिंग के समय बाहर किया जाएगा, है ना। यहाँ पे पहले की चर्चा नहीं की गई है कि 2016 वाले कैंडिडेट्स को आ, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए नहीं बुलाया जाए, ऐसा कुछ भी नहीं लिखा गया है। यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि 2016 वाले कैंडिडेट्स जो हैं, जो फर्जी तरह तरीके से जो फॉर्म फिल किए हैं, उनका जो छटनी करनी है ये काउंसलिंग के समय करनी है, यहाँ पे ये कहा जा रहा है। तो फ्रेंड यही वो अपडेट्स था। फ्रेंड आज के लिए इतना ही रखता हूँ, फिर मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में और बात करेंगे फ्रेंड नेक्स्ट अपडेट की।